विदायक आरिफ मसूद ने आज पत्रकार वारता में चर्चा करते हुए बताया कि लगातार 22 वर्षों से जशने आजादी का पकवाड़ा मनाया जा रहा है इस वर्ष भी ये कारिकरम पाच अगस्ते प्रारम होकर 13 अगस्तक विबिन स्थानों पर आयोजित किया जाएगा जिसमें पाच वी से बारवी के चात्र इस प्रतियोगिता में भाग लेंगे एवं हिंदुस्तान की आजादी में उलाना की कुर्बानी के विशय पर अपने व और वो बच्चे जादा से जादा उलेमा एकराम के नाम याद करके आएं और पुच्छाए पर बहदे कामकस्द इस प्रोग्राम को हम हाल में بھی करा सकते थे कोई स्कूल केमपस में एजुकेशन सेंटर पर करा सकते थे लेकिन चोराई पर कराने का मकसद ये कि हर धर्म हर समाज का व्यक्ति उस व्यक्ति के बारे में जाने जो बच्चा पढ़ ला और महबत की जागे फर्स सेकेंड थर्ड इनाम होंगे केश प्राइस दिये जाएंगे फिर एक बड़ा प्रोग्राम आखरी प्रोग्राम जो होगा वो लास्ट बड़ा होगा जो धर्म काटा जिन्सी पे होगा यही इसका मकाम है लगबग दस साल मेरे फ्रेंस करा मेरे साथी सबकी मेनस से सबकी मदद से बोपाल वालों की मदद से हमने इसको पूरा करा अब ग्यारमा साले कल से ये पकवाड़ा फिर बोपाल में प्राराम होगा आपको इसका शुडून दिया जा रहा है मैं आप से हाथ जोड़के दरखाश करता हूँ कि मेरबानी करके आज के दोर में इसकी आवशकता जादा है जिस ताकत से नफरत वही है मनिपूर हमारे सामने है राइस्थान की एक घटना ट्रेन की हमारे सामने है मेवाद की घटना हमारे सामने है जिस तरह से जातियों को आपस में लड़ाये जा रहा है नफरत बाटी जा रही है इन सब को दूर करने के लिए महबत का पेगाम बहुत जरूरी है और यह देश के नौजवानों को समझना बहुत जरूरी है के हर धर्म हर जाती हर व्यक्ति के पूरवच का इस देश के आजादी में योगदान है सबके योगदान से यह देशादाद हुआ उसी की बुनियाद पर ओले माइकराम की कुर्बानी याद करो प्रोगाम कल से प्रारम होगा जो शेहर के विविंचोराओं पर होगा यही मेरे आप से निवेदन करने बुलाया था इसका मैंने पत्र भी आपको दिया सुप्रीम कोट द्वारा राहूल गांधी की सजा पर रोक लगाने के बाद भोपाल की मध्य सीट से कॉंग्रेस पिधायक आरीफ मसूद ने कहा कम से कम सुप्रीम कोट ने नयाय की रक्षा की हम पहले दिन से कह रहे हैं कि राहूल गांधी को जो सजा दी गई वो गलत दी उस सजा पर सुप्रीम कोट ने रोक लगा कर अच्छा संदेश दिया है जिस तरह एक दिन में ने लिया गया यह सब ठीक नहीं है ब्यूरो रिपोर्ट ग्रामिंट भारत टीवी खबरों में बने रहने के लिए ग्रामिंट भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें